Good morning. Golaknath and other versus State of Punjab and other 1967। यह एक लैंडमार्क जजमेंट था सुप्रीम कोर्ट को, जिसमें उसे मेनली दो इशू पर डिस्कस करना था कि क्या पार्लियामेंट अमेंड कर सकती है फंडामेंटल राइट्स को, जो कि मैग्ना कार्टा है, और दूसरा क्या आर्टिकल 13(2 में जो लॉ की बात की गई है वह अमेंडमेंट है कि नहीं, whether such an amendment is a law under article 13(2 of the constitution. इसके बारे में बात करेंगे। पंजाब सरकार ने 1953 में एक एक्ट पास करा जिसका नाम है Punjab secretary of land tenures act 1953 और इसको नाइन्थ शेड्यूल में डाल दिया। अब 500 एकड़ ज़मीन थे गोलकनाथ ब्रदर के पास। अब उनको कहा कि आप, आप 30 ही एकड़ लीजिए क्योंकि हमें सोशल जस्टिस को इंश्योर करना है, सामाजिक न्याय को सुनिश्चित करना है। अब वो दोनों भाई ने कहा कि हमारा आर्टिकल 19(1)F, आर्टिकल 19(1)F के तहत जो फंडामेंटल राइट्स दिया गया है कि right to hold and acquire property, उसका ये उल्लंघन है। अब गोलकनाथ ने रिट फाइल करा सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 32 के तहत और इसको चैलेंज करा। अब कोर्ट के पास दो मुद्दा डिस्कस करने के लिए थे कि ठीक है, फंडामेंटल राइट को क्या प-, संविधान का संशोधन करके कोई भी सरकार ले सकती है, और दूसरा कि क्या आर्टिकल 13(2 में जो लॉ की बात की गई है वह अमेंडमेंट है कि नहीं, क्योंकि उनका आर्ग्यू था कि आर्टिकल 13 में कहा गया, क्या आर्टिकल 13 वो कहता है कि state shall not make any law which takes away, कि राज्य सरकार कोई भी ऐसा लॉ नहीं बनाएगा जो फंडामेंटल राइट का हनन करती है या छीनता हो। और दूसरी चीज़, any law in the contravention, any law in the contravention of this shall be extent of the contravention null and void. ठीक है, जिस कोई भी कानून, whether it is a post law और pre law, whether it is a post law और pre law, if it is inconsistent with the fundamental right given under the part 3 of the constitution shall be null and void at the extent of inconsistency, कि उस हद तक प्रभाव शून्य हो जाएंगी जिस हद तक यह फंडामेंटल राइट का हनन करती हो। तो ये बात कहा गया था उसमें। अब एनी लॉ की बात की गई है, अब उनका मानना था कि ठीक है, ये एनी लॉ कहा गया है गोलकनाथ, तो ये आप संशोधन कर रहे हैं और संशोधन के द्वारा हमारा जो फंडामेंटल राइट है कि राइट टू होल्ड प्रॉपर्टी उस समय फंडामेंटल राइट था, तो ये तो मौलिक अधिकार का हनन हो गया, अब ये तो गलत हो गया भाई।
तो वो सुप्रीम कोर्ट के पास गए। अब सुप्रीम कोर्ट को डिसाइड करना था कि whether the parliament by law can amend the fundamental right or not. And second question was whether an amendment, whether an amendment article 368 is a law under the article 13(2 or not. तो ये दो चीज़ ये आती है कि नहीं। अब सुप्रीम कोर्ट ने इसमें जिससे पहले जो उन्होंने जजमेंट दिया था शंकरी प्रसाद 1951 में जो लैंड लिया गया था ज़मींदारों से 90 और Sajjan Singh versus Sajjan Singh versus state of Rajasthan में, तो उन्होंने उसमें कहा था कि देखिए 1965 में कि कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड नहीं कर सकते हैं आप, ठीक है। पार्लियामेंट जो कॉन्स्टिट्यूशन है आर्टिकल 68 के तहत अमेंड करके फंडामेंटल, सॉरी फंडामेंट उन्होंने कहा था आर्टिकल 368 के अंदर जो संशोधन की पावर दी गई है उसके तहत फंडामेंटल राइट को भी संशोधन किया जा सकता है और पार्लियामेंट के पास ये पावर है कि आपका जो फंडामेंटल राइट है जो दिया गया है उसको ले सकती है कानून बना करके। लेकिन गोलकनाथ केस में सुप्रीम कोर्ट यू टर्न लेती है and Supreme Court overruled the position and held that the fundamental right provided under the part 3 of the constitution cannot be subjected to process of amendment. आप उस जो फंडामेंटल राइट है उसको आप अमेंड करके, संशोधन करके उसका हनन नहीं कर सकते हैं, आप उसको ले नहीं सकते हैं। ये देश में डेमोक्रेटिक जो गवर्नमेंट है या फंडामेंटल जो राइट है, इकोनॉमिक डेमोक्रेसी, पॉलिटिकल डेमोक्रेसी और वगैरह वगैरह सबको इंश्योर करने के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो ये प्रश्न था सरकार के पास और उन्होंने कहा था कि ये जो आर्टिकल 13(2 है, ठीक है, ये लॉ है। The, the court ने ये भी कहा कि आर्टिकल 3(2 के तहत ये लॉ है, ठीक है, ये भी कानून है, अमेंडमेंट भी एक कानून ही माना जाएगा और आप इसको अमेंडमेंट करके, कोई भी चीज़ को अमेंड करके आप किसी का फंडामेंटल राइट नहीं ले सकते। अब इसका क्या इम्पैक्ट हुआ कि पार्लियामेंट ने कहा ठीक है, उन्होंने twenty fourth constitutional amendment act pass करा और उसमें उसने लिख दिया जो कि स्क्रैप कर गया है, आर्टिकल 3(4 में ये जोड़ दिया था जो अब स्क्रैप कर दिया गया है, स्ट्रक्ट कर दिया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि article 368 will not be considered as a law, कि आर्टिकल 368 को कानून की तरह भाई नहीं समझा जाएगा और कोई भी इसको चैलेंज करने के लिए, दिमाग लगाने के लिए सुप्रीम कोर्ट नहीं जा सकता है। हालांकि इसको बाद में स्क्रैप्ड कर दिया गया था। आगे देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में Kesavananda Bharati versus Union of India case. Thank you very much.